गुड इवनिंग फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, क्लास थोड़ी सी लेट हो गई। रीज़न ये है कि इस समय हमारी और भी क्लासेस चल रही हैं। पाइथन प्रोग्रामिंग की इससे पहले क्लास चल रही थी ओ लेवल के लिए। तो आप में से जो बच्चे ओ लेवल की तैयारी कर रहे हैं, आप सभी की क्लासेस स्टार्ट कर दी हमने, रिवीजन क्लासेस, जिनको आप ज्वाइन कर सकते हैं। अलग अलग टाइम पे क्लासेस चलती हैं। एक क्लास हमारी शाम को सात बजे चलती है, सात से आठ, और एक क्लास चलती है ओ लेवल की रात में साढ़े नौ बजे। तो आप में से जो बच्चे ओ लेवल की तैयारी कर रहे हैं, आप GyanXp मोबाइल ऐप के माध्यम से जुड़ सकते हैं। प्लस हम यूट्यूब पे रिवीजन क्लासेस बिल्कुल फ्री चला रहे हैं, तो उनको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो तेरह दिसंबर से आप सभी के एग्जाम स्टार्ट होंगे। जिनका भी शुरुआती दिनों में एग्जाम है, आप सभी के लिए बहुत कम टाइम बचा है। आप सभी प्रीवियस ऑनलाइन टेस्ट के वीडियोस देखते रहिए। जो हमने एक मैराथन नाम की अलग से प्लेलिस्ट बना दी है, वो प्लेलिस्ट आप जरूर फॉलो कीजिएगा। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको वहाँ से मिल जाएंगे। शुरुआत करते हैं इस क्लास की। और GyanXp मोबाइल ऐप पे ट्रिपल सी का मेगा टेस्ट चल रहा है, बिल्कुल फ्री, हर बच्चे इसको दे सकते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आ चुका है स्क्रीन पे। कैल्क में फिल्टर क्या है, जल्दी से बताइए, कैल्क में फिल्टर क्या है। टोटल 41 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, कम से कम आपके 30 प्लस क्वेश्चंस करेक्ट होने चाहिए। जिनका भी एग्जाम दिसंबर में है, कम से कम आपके 30 प्लस क्वेश्चंस आज करेक्ट होने चाहिए। Very good evening to all of you, welcome you all. Please आप सभी राइट आंसर्स बताइए जल्दी से, कैल्क में फिल्टर क्या है, फिल्टर किस लिए इस्तेमाल करते हैं? स्पेसिफिक रो को देखने के लिए, विशिष्ट पंक्तियों को देखने के लिए फिल्टर ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं, जो कि डेटा मेन्यू के अंदर आपको मिलता है। कहां पे होता है? लिब्रे ऑफिस कैल्क में डेटा मेन्यू में आपको फिल्टर ऑप्शन मिलता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, वैक्यूम ट्यूब के आविष्कारक कौन है और वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल कब किया गया था? कंप्यूटर के फर्स्ट जनरेशन में कंप्यूटर को डेवलप करने के लिए। इसको किसने बनाया था? John Ambrose Fleming. Means option B correct answer हो जाएगा। जॉन एम्ब्रोस फ्लेमिंग एक पर्सन है, साइंटिस्ट हैं, जिन्होंने वैक्यूम ट्यूब को डेवलप किया था। वैक्यूम ट्यूब के बारे में अगर एग्जाम में डेट पूछी जाती है तो कुछ बुक्स में 1904 लिखा गया है, कुछ में 1906 लिखा गया है। तो ये दोनों क्वेश्चंस अलग-अलग एग्जाम्स में आ चुके हैं। कुछ में चार ऑप्शंस में दिया जाता है, कुछ में छः दिया जाता है। बट अभी तक जो हमें क्वेश्चन देखने को मिले उसमें चार और छः दोनों ऑप्शन एक साथ नहीं आते हैं। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। और कंप्यूटर साइंस में ऐसे ढेर सारे टॉपिक्स हैं जिसमें ईयर को लेके काफ़ी काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है। किसी में 1904 दिया, कुछ किसी में 1906 दिया। इस तरह के कई सारे अलग-अलग एग्जाम्पल्स हैं। आ, एक तरह का अपवाद कह सकते हैं, इसके लिए कुछ नहीं किया जा सकता है। बट आपको आंसर्स पे फोकस करना है, उसके ऑप्शन पे फोकस करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में असमांतर ऑपरेटर कौन सा है? असमांतर मीन्स जैसे कि लिखा हुआ है फाइव, हम चेक करना चाहते हैं क्या फाइव और सिक्स ये दोनों इक्वल नहीं है, असमांतर। तो इसके लिए एक ऑपरेटर होता है लिब्रे ऑफिस कैल्क में, आप यूज कर सकते हैं ये। अगर मीन्स ये दोनों इक्वल नहीं होंगे तो उस केस में क्या मिलता है, ट्रू, उस केस में क्या आएगा, ट्रू। और इन केस अगर ये दोनों इक्वल होंगे उस केस में आएगा फॉल्स। तो ये लॉजिकल स्टेटमेंट है, लॉजिकल कंडीशन एक तरह से है। इसको टेस्ट करने के लिए हम ब्रेसेस का इस्तेमाल करते हैं, less than greater than sign होता है इसमें। ये असमांतर या एसिमेट्रिक ऑपरेटर कहा जाता है इसको। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ये क्वेश्चन भी ट्रिपल सी एग्जाम में आ चुका है। अगला क्वेश्चन देखिए, लिब्रे ऑफिस कैल्क में अधिकतम कितनी सीट बना सकते हैं। इस क्वेश्चन को लेके थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है बच्चों में, क्योंकि ये क्वेश्चन दो तरह से अभी तक ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जा रहा है, इवन पिछले महीने भी पूछा गया है और दोनों तरह से क्वेश्चन आया है अलग अलग शिफ्ट में। देखिए, एक तो पूछा जाता है अधिक डिफॉल्ट कितनी सीट होती है लिब्रे ऑफिस कैल्क में, तो एक सीट होती है। डिफॉल्ट कितनी होती है, एक सीट होती है। बट इसमें अधिकतम कितनी बना सकते हैं, तो जो पुराने लिब्रे ऑफिस के वर्जन्स थे उसमें दस हज़ार की लिमिट दी गई थी, ठीक है, दस हज़ार सीट्स बना सकते थे। बट अभी इस समय जो लिब्रे ऑफिस का वर्जन चल रहा है इसमें आप बत्तीस हज़ार सीट्स बना सकते हैं। कितनी? बत्तीस हज़ार सीट्स बना सकते हैं। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसमें बत्तीस हज़ार का ऑप्शन नहीं दिया गया है। ऐसे ही पिछले महीने भी पूछा गया था कि ऑप्शंस में बत्तीस हज़ार ऑप्शन मिसिंग था, तो उस केस में आपको टेन थाउजेंड मार्क करना है। और अगर ऑप्शंस में थर्टी टू थाउजेंड का ऑप्शन दिया जाएगा तो आपको थर्टी टू थाउजेंड को मार्क करना होगा। दोनों सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ट्विटर में ट्रेंडिंग सिंबल क्या है? ट्विटर पे आप कुछ ट्वीट करते हैं ना, तो किसके साथ ट्वीट करते हैं? हैश, हैशटैग यूज करते हैं। तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। ये ट्रेंडिंग सिंबल होता है कहाँ पे? ट्विटर पे। इवन आज की डेट में लगभग हर जगह पे हैशटैग ट्रेंड करने लगा है। आप फेसबुक पे भी यूज कर सकते हैं, यूट्यूब पे भी यूज कर सकते हैं और ट्विटर पे भी यूज कर सकते हैं। तो ये हैश सिंबल का इस्तेमाल होता है। कंप्यूटर नेटवर्क में बैंडविड्थ क्या है? कंप्यूटर नेटवर्क में बैंडविड्थ क्या है? जो कम्युनिकेशन चैनल्स होते हैं, मींस कम्युनिकेशन लाइंस होते हैं, किसी लाइन में एक साथ डेटा भेजने की मैक्सिमम कैपेसिटी आप कुछ इस तरीके से मान सकते हैं कि जैसे ये चार इंच का पाइप है तो इसमें मैक्सिमम कितना वाटर सप्लाई किया जा सकता है? मैक्सिमम चार इंच तक वाटर सप्लाई किया जा सकता है। तो इसी तरह से जो कम्युनिकेशन चैनल होते हैं उसमें डेटा भेजने की अधिकतम ट्रांसफर रेट को बोला जाता है। अधिकतम डेटा ट्रांसफर दर को हम क्या बोलते हैं? Bandwidth. Means option A correct answer है, डेटा, अधिकतम डेटा ट्रांसफर दर जिसको बैंडविड्थ के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है, मैक्सिमम ट्रांसफर डेटा।
ट्रांसफर डेटा रेट कह सकते हैं उसको। अगला क्वेश्चन देखिए, लाइनक्स में किस कमांड का उपयोग किसी फाइल के स्वामित्व को बदलने के लिए किया जाता है? लाइनक्स में किस कमांड का उपयोग किसी फाइल के स्वामित्व मींस ऑनरशिप को चेंज करने के लिए किया जाता है? ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है, सी एच ओ डब्ल्यू एन। इसको अगर हम फुल फॉर्म की बात करें तो चेंज ऑनरशिप ही इसका फुल फॉर्म होता है। इस कमांड का इस्तेमाल करके किसी भी फाइल की ऑनरशिप को बदला जा सकता है, क्योंकि जो लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम होता है इसमें ग्रुप बना सकते हैं, यूजर्स होते हैं, तो उनकी परमिशंस को चेंज किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसी शब्द के अंत में आगे बढ़ने के लिए, किसी शब्द के अंत में आगे बढ़ने के लिए वी आई एडिटर के साथ किस कमांड का उपयोग किया जाता है? वी आई एडिटर क्या है? लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में कमांड एडिटर होता है जहां पे हम कमांड्स को एग्जीक्यूट करते हैं या टाइप करते हैं। तो किसी शब्द के अंत में आगे बढ़ने के लिए वी आई एडिटर के साथ किस कमांड का उपयोग किया जाता है? अगर आप हमारे साथ जुड़े हैं तो सबसे पहली बात है आप सभी प्रीवियस क्लासेस के वीडियोस देखते रहिए। जितना भी आपके पास टाइम है ज़्यादा से ज़्यादा आप वीडियोस देखिए, हंड्रेड परसेंट आपको आपके एग्जाम में हेल्प मिलेगी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option D, E character type कर देते हैं। वहां पे क्या यूज करेंगे? ई कमांड का इस्तेमाल करते हैं। तो option D is the right answer. Very good Saurabh. अगला क्वेश्चन देखिए, ऑपरेटिंग सिस्टम का मूल है। ऑपरेटिंग सिस्टम का मूल है, ये लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम का मूल लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में किसे कहा जाता है? कर्नल को कहते हैं। और कर्नल किसके बीच काम करता है? ये ओएस ऑपरेटिंग सिस्टम और हार्डवेयर के बीच काम करता है, इसके इंटरेक्शन के लिए। इनके बीच में इंटरेक्शन के लिए कौन काम करता है? कर्नल। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। एक और क्वेश्चन बनता है जो कि पूछा जाता है, कर्नल लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के किस डायरेक्टरी में कर्नल की फाइल को स्टोर किया जाता है? तो एक डायरेक्टरी होती है बूट, बूट डायरेक्टरी के अंदर कर्नल्स की फाइल्स को सेव किया जाता है, रखा जाता है। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एसईओ का पूर्ण रूप क्या है? एसईओ का पूर्ण रूप क्या है? Search engine optimisation. Option right answer क्या हो जाएगा? Search engine optimisation means option C correct answer है। एसईओ का पूर्ण रूप होता है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। अगर आप चैनल प्लेलिस्ट को विजिट करते हैं तो वहाँ पे हमने कई सारे वीडियोस जो कि फुल फॉर्म से रिलेटेड है, हंड्रेड प्लस इस तरह के अलग अलग वीडियोस मिल जाएंगे जिसमें हंड्रेड हंड्रेड करके बहुत सारे फुल फॉर्म्स हमने डिस्कस किए हैं, तो आप चाहें तो उसको भी देख लीजिएगा। इवन सभी इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट के लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिए हैं, तो आपको इधर उधर कहीं खोजने की जरूरत नहीं। इस क्लास के जस्ट बाद आप इस क्लास के डिस्क्रिप्शन को चेक कीजिए, वहाँ पे आपको सभी सीक्वेंस में प्लेलिस्ट मिल जाएंगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है पी टू पी और क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर समान है। इसको पहले समझते हैं क्या है। पी टू पी क्या होता है, जैसे एक कंप्यूटर यहाँ पर है और ये डायरेक्ट केबल के माध्यम से दूसरे कंप्यूटर से कनेक्टेड है, ये हो गया पी टू पी। तो पी टू पी मॉडल में हर एक computer as a server as a client काम करता है, as a server as a client ये दोनों काम करते हैं। बट जो सर्वर क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर होता है वहां पे एक मेन कंप्यूटर होता है जिससे बाकी सारे कंप्यूटर्स कनेक्टेड होते हैं। तो मेनली डेटा या प्रोसेसिंग के लिए इसका इस्तेमाल होता है सर्वर का, जबकि ये दोनों आपस में इंडिविजुअल कंप्यूटर्स होते हैं जो as a server as a client काम करते हैं, और यहाँ पे सिर्फ सर्वर एक मेन पीसी होता है। ये सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर माना जाता है क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर में। जो सर्वर पीसी है वो सबसे ज़्यादा शक्तिशाली माना जाता है क्योंकि यहीं पे सबसे ज़्यादा डेटा स्टोर किया जाता है और सारी प्रोसेसिंग भी सर्वर के ऊपर की जाती है। तो क्लाइंट और P to P means peer to peer, इसका फुल फॉर्म होता है वैसे पीयर टू पीयर, और क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर समान है जी नहीं। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर, दोनों समान नहीं है, दोनों का आर्किटेक्चर बिल्कुल डिफरेंट है। एफडीएम क्या है? एफडीएम क्या है? एफडीएम ये थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी है। थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी है, जैसे कि प्रिंटर की बात करें तो कई तरह के प्रिंटर्स होते हैं ना, इंकजेट प्रिंटर, लेजर प्रिंटर, वैसे ही थ्री डी प्रिंटर में प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी है जिसको एफडीएम के नाम से जाना जाता है। इसका नाम होता है फ्यूज डिपोजिशन मॉडलिंग। क्या होता है? Fuse deposition modelling. तो ऑप्शन ए देखिए, फ्यूज डिपोजिशन मॉडलिंग एफडीएम का पूर्ण रूप होता है। ये फुल फॉर्म भी ट्रिपल एग्जाम में मल्टीपल टाइम्स आ चुका है। तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। निम्नलिखित में से कौन वेब ब्राउजर का उदाहरण नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा वेब ब्राउजर का उदाहरण नहीं है? वेब ब्राउजर क्या होता है? क्लाइंट एप्लीकेशन है। क्या है? Client application. तो गूगल क्रोम आप सभी जानते हैं ब्राउजर होता है। इंटरनेट एक्सप्लोरर ये भी एक ब्राउजर है, इसके बारे में भी आप सब जानते होंगे। सफारी ये भी एक वेब ब्राउजर है। सफारी किस कंपनी का वेब ब्राउजर है? ऐसा भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो एप्पल कंपनी का जो वेब ब्राउजर है उसका नाम क्या है? सफारी। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है अवास्ट। ये क्या है? एंटीवायरस, ना कि वेब ब्राउजर। तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है अवास्ट। अगला क्वेश्चन है, एक फायरवॉल हो सकता है। फायरवॉल क्या करता है आपके कंप्यूटर में? आपके कंप्यूटर की सुरक्षा करता है, सिक्योरिटी करता है। जैसे आपके सिस्टम में आने वाला डेटा या आपके सिस्टम से बाहर जाने वाला डेटा, उन दोनों की रखवाली करता है। अगर कोई भी यहाँ पे ऐसी एक्टिविटी दिखती है जो लगता है कि हमारे सिस्टम के लिए खतरा हो सकती है, तो उसको ये ब्लॉक कर देता है। तो सिस्टम में आने वाले या सिस्टम से जाने वाले डेटा को ये प्रॉपर तरीके से मॉनिटर करता है। हार्डवेयर हो सकता है, मीन्स जो फायरवॉल है वो क्या हो सकता है? ये सॉफ्टवेयर के फॉर्म में भी हो सकता है, हार्डवेयर के फॉर्म में भी हो सकता है, और ये प्लस इन दोनों के फॉर्म में हो सकता है, हार्डवेयर प्लस सॉफ्टवेयर। तो यहाँ पे देखिए hardware software, both hardware and software, means इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों हो सकता है, तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है, बोथ। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन देखिए, लिब्रे ऑफिस हेल्प की शॉर्टकट कुंजी क्या है? लिब्रे ऑफिस में हेल्प की शॉर्टकट कुंजी क्या है? यहाँ पे छोटी सी टाइपिंग मिस्टेक है, प्लीज इग्नोर कीजिएगा। तो हेल्प के लिए लिब्रे ऑफिस में चाहे राइटर हो, कैल्क हो, इम्प्रेस हो, सभी में कौन सी शॉर्टकट की यूज करते हैं? एफ वन। तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। सी ए एस का पूर्ण रूप क्या है? C A S communication as a service. इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Communication as a service. Options में देखिए, जी हाँ, option C communication as a service C A S का फुल फॉर्म है। और आप में से जो भी लोग कुछ किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे चाहते हैं कि अगली जो क्लास है उस पार्टिकुलर टॉपिक पे होनी चाहिए, तो आप सभी चैट सेक्शन में बताइएगा, नेक्स्ट क्लास हम उस पार्टिकुलर टॉपिक पे कर लेंगे। जैसे आप चाहते हैं कि लिब्रे ऑफिस के क्वेश्चंस डिस्कस कर लें अलग से, या राइटर के, या कैल्क के, या इम्प्रेस के, या फिर नेटवर्किंग से रिलेटेड, या फिर पार्टिकुलर जो भी आप टॉपिक चाहते हैं, आप चाहें तो मेंशन कर सकते हैं चैट सेक्शन में। जितने ज़्यादा लोग उस टॉपिक के बारे में मेंशन करेंगे चैट सेक्शन में, उस टॉपिक पे बेस्ड हम नेक्स्ट क्लास कर लेंगे। वैसे अभी हम मिक्स्ड सिलेबस पे बेस्ड क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। ये सभी क्वेश्चन ट्रिपल सी एग्जाम के पूछे गए क्वेश्चन हैं और मैक्सिमम हम उन क्वेश्चंस को अपनी रिवीजन क्लासेस में या फिर मैराथन क्लासेस में लेके आते हैं, जो कि अक्सर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो क्रेडिट कार्ड के लिए एक सुविधाजनक विकल्प है। क्रेडिट कार्ड के लिए एक सुविधाजनक विकल्प क्या है? कैश, चेक या cash and cheque both. Option इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा C, cash and cheque both. इन दोनों के जगह पे आप क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भीम ऐप द्वारा भेजे जा सकने वाले धन की सीमा क्या है? कई बार पुराने डेटाबेस से क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो जैसे कि आप सभी को पता होगा, भीम एप्लीकेशन में एक बार में अधिकतम आप चालीस हजार भेज सकते हैं। यहाँ पे देखिए ऑप्शंस में क्या दिया गया है, आप बीस हजार भेज सकते हैं, लेकिन इसमें अधिकतम नहीं पूछा गया है, ये भी ध्यान रखना है। भीम एप्लीकेशन द्वारा भेजे जा सकने वाले धन की सीमा क्या है? तो आप इसमें बीस हजार भी भेज सकते हैं, चालीस हजार भी भेज सकते हैं, दस हजार भी भेज सकते हैं। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा इस केस में। ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। और भीम का फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछा जाता है, तो Bharat interface for money. Warm boot किसे कहते हैं? बूटिंग दो तरह की होती है, कोल्ड बूट और वार्म बूट। कोल्ड बूटिंग क्या है? जैसे आपका सिस्टम बंद पड़ा है, आप उसे पावर ऑन करते हैं, सिस्टम स्टार्ट होता है, उस दौरान जो बूटिंग होती है उसको हम क्या बोलते हैं? Cold boot. और अगर आपका सिस्टम रनिंग स्टेज में है और आपको लगता है आपके सिस्टम में कोई प्रॉब्लम आती है या फिर कोई अपडेट आता है, तो क्या होता है, आप अपने सिस्टम को रीस्टार्ट करते हैं। तो रीस्टार्ट करने के दौरान जो बूटिंग होती है उसको किस नाम से जानते हैं?
वार्म बूट के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है रीस्टार्ट। वार्म बूट किसे कहते हैं? रीस्टार्ट की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? Warm boot. Means option B correct answer है। एक ही समय में कई प्रोग्राम चलाने को कहा जाता है। अगर सेम टाइम पे एक से ज़्यादा प्रोग्राम आपके सिस्टम पे रन कर रहे हैं तो वो किस टाइप का सिस्टम होगा? मल्टी प्रोग्रामिंग। क्या होता है? मल्टी प्रोग्रामिंग, या उसको आप क्या कह सकते हैं? मल्टीटास्किंग। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है multitasking. Option A correct answer हो जाएगा मल्टीटास्किंग। और आज की डेट में अधिकतर जो ऑपरेटिंग सिस्टम्स आ रहे हैं वो सभी मल्टीटास्किंग हैं। सीएसएस का पूर्ण रूप क्या है? सीएसएस का इस्तेमाल कहां पर होता है? वेब डिजाइनिंग में होता है और हमेशा इसको एचटीएमएल के साथ में यूज करते हैं। एचटीएमएल के साथ में सीएसएस का इस्तेमाल होता है। सिर्फ सीएसएस से कोई भी वेबसाइट या वेब पेज नहीं बनाया जा सकता है। हमेशा इसको सीएसएस के एचटीएमएल के साथ में यूज करेंगे। और एचटीएमएल क्या है? एक मार्कअप लैंग्वेज होती है। और सीएसएस क्या है? ये स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है। कैस्केडिंग स्टाइल शीट्स इसको बोलते हैं। ये बेसिकली हमारे वेब पेज को अट्रैक्टिव बनाने के लिए हम इसको एचटीएमएल के साथ में यूज करते हैं। Option C cascading style sheets is the right answer. क्या हो जाएगा? Cascading style sheets. जी बिल्कुल वही क्वेश्चंस हम लेके आते हैं जो ट्रिपल सी में आएंगे। अगर आप भरोसा करते हैं तो हंड्रेड परसेंट आप पास होंगे, अच्छे ग्रेड से पास होंगे। सार्वजनिक क्षेत्र का सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? इस क्वेश्चन को दो तरह से एग्जाम में पूछा जाता है। एक तो ये क्वेश्चन हो गया सार्वजनिक क्षेत्र का सबसे बड़ा बैंक कौन सा है। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है जिसमें पूछा जाता है इंडिया में किस बैंक की सबसे अधिक शाखाएं हैं। दोनों का सेम आंसर है SBI, State Bank of India. State Bank of India इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। इस, ये सार्वजनिक क्षेत्र या पब्लिक सेक्टर का सबसे बड़ा बैंक है जिसकी इंडिया में सबसे ज्यादा शाखाएं हैं। Option B SBI is the right answer. Slide के ऊपरी मार्जिन में क्या प्रिंट किया जाता है? अगर ऊपरी मार्जिन की बात करें तो जैसे ये स्लाइड हो गई, ऊपरी मार्जिन में क्या होता है? हेडर होता है, और नीचे क्या होता है? फुटर होता है। तो ऊपरी मार्जिन में क्या प्रिंट करेंगे? हेडर प्रिंट करेंगे, means option B correct answer है। और हेडर में आप क्या क्या डाल सकते हैं? पेज नंबर डाल सकते हैं, डेट एंड टाइम डाल सकते हैं, स्लाइड नंबर्स डाल सकते हैं। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आप हेडर या फुटर दोनों में डाल सकते हैं।
उमंग ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया? उमंग ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया? उमंग से भी जुड़े हुए कई सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे पूछ लिया जाएगा उमंग में एन का मतलब क्या है, तो unified mobile application for new age. N का मतलब क्या है? न्यू एज, और जी का मतलब क्या है? गवर्नेंस। इसको तेरह अलग अलग भाषाओं में जारी किया गया है। एक तरह का ये अम्ब्रेला प्लेटफॉर्म है जिसमें central government plus state government के जितने भी अलग अलग ई गवर्नेंस प्लेटफॉर्म थे सभी को लिंक करके एक नया प्लेटफॉर्म बना दिया गया। अब डायरेक्ट आप यहीं पे जुड़ सकते हैं। बिल्कुल आप नोट करते रहिए, हंड्रेड परसेंट आपको यहाँ से एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो Umang app was launch by, किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ministry of electronics and information technology. Option C correct answer है, ministry of electronics and information technology. Option C बिल्कुल सही आंसर है। आईएमपीएस के द्वारा भुगतान किया जा सकता है। आईएमपीएस, आईएमपीएस भी एक पेमेंट मेथड होता है, जैसे आरटीजीएस है, नेफ्ट है, यूपीआई है, इसी तरह से आईएमपीएस भी एक पेमेंट मेथड होता है। आरटीजीएस और नेफ्ट में, एनईएफटी, नेफ्ट में जो ट्रांजैक्शंस होता है उसमें टाइम लगता है। नेफ्ट में कम से कम आधे घंटे का टाइम लगता है, आरटीजीएस में लगभग दो घंटे का टाइम लग जाता है अगर आप इसके थ्रू फंड ट्रांसफर करते हैं। बट यूपीआई क्या होता है, ये रियल टाइम ट्रांजैक्शन करता है, और ऐसे ही आईएमपीएस भी रियल टाइम ट्रांजैक्शन करता है। आईएमपीएस का भी इस्तेमाल करके आप रियल टाइम में फंड ट्रांसफर कर सकते हैं। और आईएमपीएस, यूपीआई ये किसके द्वारा मैनेज किया जाता है? NPCI, national payment corporation of India के द्वारा इन दोनों पेमेंट मेथड का मैनेजमेंट किया जाता है। जबकि आरटीजीएस और नेफ्ट नेटवर्क को किसके द्वारा मैनेज किया जाता है? आरबीआई। ठीक है, तो option A true is the right answer, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। लैन मैन जैसे नेटवर्किंग कंप्यूटर की किस पीढ़ी से शुरुआत हुई? LAN means local area network, MAN means metropolitan area network. जैसे कि किसी सिटी के अंदर जो नेटवर्क बिछाते हैं ना, उसको क्या बोलेंगे? मैन। और किसी एक पर्टिकुलर बिल्डिंग के अंदर जो नेटवर्क सेटअप किया जाता है उसको लैन के नाम से जानते हैं। तो इस तरह की जो नेटवर्किंग है कंप्यूटर के किस जनरेशन में इसकी शुरुआत हुई, ये पूछा गया है। ऑप्शन सी इसकी फोर्थ जनरेशन में शुरुआत हुई थी। कब? फोर्थ जनरेशन में लैन, मैन, वैन जैसे नेटवर्क की शुरुआत हुई। Option C very good, third नहीं ऑप्शन फोर हो जाए, सी हो जाएगा। फोर्थ जनरेशन में इसकी शुरुआत हुई थी।
रेखा वर्मा जी का एक क्वेश्चन है, 25 कंप्यूटर्स को मेश टोपोलॉजी के माध्यम से जोड़ने के लिए कितने केबल की आवश्यकता होगी? देखिए इसका एक फॉर्मूला होता है n into N minus one. यहाँ पे n का मतलब क्या है? नंबर ऑफ केबल्स। आप इसमें 25 पुट कर दीजिए, आराम से आपका आंसर निकल आएगा। मीन्स 25 इंटू ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितने नंबर ऑफ केबल्स लगेंगे निकल आएगा। इसका एक फॉर्मूला आप याद करिए, n into N minus one. Just इसके माध्यम से आप मेश टोपोलॉजी में कितने नंबर ऑफ केबल्स लगेंगे वो आप निकाल सकते हैं। एन यहाँ पे नंबर ऑफ नोड है या आप नंबर ऑफ कंप्यूटर कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डब्ल्यू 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 का पूर्ण रूप क्या है? यहाँ से दो तरह के क्वेश्चंस आते हैं, एक तो डब्ल्यू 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 आप जानते होंगे, डब्ल्यू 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 ये क्या है? वर्ल्ड वाइड वेब होता है, बट यहाँ पे चार बार लिखा गया तो इसको बोलते हैं वर्ल्ड वाइड वेब वार्म। ये क्या है? एक सर्च इंजन है। अगर चार बार लिखा गया वर्ल्ड वाइड वेब वार, वार्म क्या है? एक सर्च इंजन का नाम है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा world wide web worm, option B correct answer है। ये क्या है? एक सर्च इंजन का नाम है। ओके आयुष, एंजॉय कीजिए। निम्नलिखित में ओपीडी से संबंधित है। ओपीडी से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जाता है। एक सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक प्लेटफॉर्म स्टार्ट किया है जिसका नाम है ORS, online registration system. इसके माध्यम से जो सेंट्रल गवर्नमेंट के हॉस्पिटल्स हैं या स्टेट गवर्नमेंट के हॉस्पिटल्स हैं उनमें ऑनलाइन ओपीडी बुकिंग कराई जा सकती है। इनमें जो रिपोर्ट्स आती हैं उन रिपोर्ट्स को भी ऑनलाइन चेक किया जा सकता है इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से, या फिर ब्लड बैंक में जो ब्लड की अवेलेबिलिटी होती है उसको भी इस पोर्टल के माध्यम से चेक किया जा सकता है। इसका नाम क्या है? ORS। तो ओपीडी से संबंधित ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा ORS। ये ओपीडी से संबंधित है क्योंकि यहाँ से ओपीडी की ऑनलाइन बुकिंग करा सकते हैं। तो ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बी टू जी क्या है? तो ई गवर्नेंस मॉडल में कई सारे मॉडल्स होते हैं, जैसे G to G, G to C, government to citizen, ये गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट हो जाएगा, गवर्नमेंट टू सिटीजन हो जाएगा, जी टू ई या G to B, government to business हो जाएगा। यहाँ पे बिजनेस टू गवर्नमेंट क्या हो जाएगा? बिजनेस टू गवर्नमेंट। और ये क्या है? Business to sorry government to employee. तो जी टू ई का भी फुल फॉर्म कई बार एग्जाम में देखने को मिला है कि पूछा गया है। Option A business to government is the right answer. ये ई गवर्नेंस मॉडल है। क्या है? ई गवर्नेंस मॉडल। जैसे ई कॉमर्स मॉडल होते हैं ना, C to C, B to B, B to C, C to B, ऐसे वो क्या है? ई गवर्नेंस मॉडल्स होते हैं। सॉरी, वो ई कॉमर्स मॉडल है, जबकि ये ई गवर्नेंस मॉडल है। यूपीआई द्वारा भुगतान करने की समय सीमा क्या है? यूपीआई को तो आप 24 फोर इंटू सेवन कभी भी यूज कर सकते हैं, पब्लिक हॉलीडेज में भी यूज कर सकते हैं, तो इसकी कोई भी समय सीमा नहीं है, इसकी समय सीमा निर्धारित नहीं है। इवन इस समय आरटीजीएस और यू जो आरटीजीएस और नेफ्ट है, इनकी भी समय सीमा खत्म कर दी गई। कभी भी आप किसी भी टाइम आरटीजीएस और नेफ्ट सर्विस का इस्तेमाल करके फंड ट्रांसफर कर सकते हैं। नो टाइम, वेरी गुड, बिल्कुल सही। किस टोपोलॉजी में कंप्यूटर एक दूसरे से जुड़े होते हैं? अभी अभी जो क्वेश्चन पूछा था चैट सेक्शन में, उसी से रिलेटेड है। किस टोपोलॉजी में कंप्यूटर एक दूसरे से जुड़े होते हैं? कौन सी टोपोलॉजी होती है जिसमें कंप्यूटर डायरेक्ट एक दूसरे से जुड़े होते हैं? ये मेश टोपोलॉजी है। जैसे कुछ कंप्यूटर्स हमारे पास हैं, मान लीजिए आपके पास पांच कंप्यूटर हैं, तो अगर मेश टोपोलॉजी के माध्यम से इनको कनेक्ट करेंगे, टोपोलॉजी का मतलब क्या होता है? किसी भी नेटवर्क में कंप्यूटर को आपस में कैसे कनेक्ट किया जाएगा उसको हम बोलते हैं टोपोलॉजी। किस नाम से जानते हैं उसको? टोपोलॉजी के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे देखिए सभी कंप्यूटर एक दूसरे के साथ केबल के माध्यम से कनेक्ट हैं। अगर इसमें आप नंबर ऑफ केबल्स निकालना चाहते हैं तो n into n minus one means यहाँ पे फाइव कंप्यूटर्स हैं, तो फाइव इंटू फोर मीन्स इसमें कितने ट्वेंटी केबल्स की रिक्वायरमेंट होगी अगर आप सभी को आपस में कनेक्ट करना चाहते हैं। तो option D is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से क्या पावर में ट्रांजैक्शन नहीं है? पावर पॉइंट में ट्रांजिशन नहीं है। बेसिकली यहाँ पे पावर पॉइंट में ट्रांजिशन नहीं है, ट्रांजिशन इफेक्ट होते हैं। ट्रांजिशन इफेक्ट आपको कब दिखाई पड़ता है? जैसे अभी आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे तो आपको एक छोटा सा इफेक्ट दिखेगा, आपको इफेक्ट दिख रहा होगा। जब हम एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करते हैं तो आपको एक थोड़ा सा इफेक्ट दिखता है। और आप में से जिन बच्चों ने अभी तक GyanXp मोबाइल ऐप पे ट्रिपल सी का मेगा टेस्ट नहीं दिया है, जरूर दीजिए, बिल्कुल फ्री है, हर बच्चा इस टेस्ट को दे सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिलेंगे। तो इनमें से कौन सा ट्रांजिशन इफेक्ट नहीं है? ऑप्शन सी ब्लिंक डायगोनली, ये कोई ट्रांजिशन इफेक्ट नहीं होता है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। एटीएम पिन कितने होते हैं? तो एटीएम पिन में अधिकतर बैंक का जो पिन आता है, एटीएम पिन होता है वो फोर डिजिट का होता है। एटीएम पिन आमतौर पे फोर डिजिट का होता है। उबंटू में डिफॉल्ट ब्राउजर क्या है? तो उबंटू क्या है? लाइनक्स पर आधारित एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसमें डिफॉल्ट ब्राउजर कौन सा होता है? फायरफॉक्स। फायरफॉक्स एक वेब ब्राउजर है जो कि उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम में एक डिफॉल्ट ब्राउजर होता है। अगर पूछा जाए, एक और क्वेश्चन यहां से पूछा जा चुका है, उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम में डिफॉल्ट मीडिया प्लेयर क्या है? तो B L C, B L C player आप जानते होंगे, ये उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम में एक डिफॉल्ट मीडिया प्लेयर है।
अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में अधिकतम जूम नहीं है, इनमें से कौन सा अधिकतम जूम नहीं है? राइटर, कैल्क, इंप्रेस। बार बार मैं बता रहा हूं ताकि ये चीज़ें आपको याद हो जाएं। कोशिश हमारी यही रहती है कि जितना भी हम पढ़ाएं वो आपको ऐसे याद हो जाए, दोबारा देखने की जरूरत ना पड़े। तो राइटर में मिनिमम 20%, मैक्सिमम होता है 600%, कैल्क में मिनिमम 20% और मैक्सिमम होता है 400%, इंप्रेस में मिनिमम 5%, मैक्सिमम होता है 3000%। तो ये याद रखिए, लिब्रे ऑफिस कैल्क में अधिकतम जूम नहीं है, इनमें से कौन सा अधिकतम जूम नहीं है? ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा 500, क्योंकि इसमें मैक्सिमम तो 400 होता है, तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। वैन कौन सा नेटवर्क शहरों, देशों और दुनिया को जोड़ता है? यहाँ पे ये बाय मिस्टेक वर्ड लग गया है। कौन सा नेटवर्क शहरों, देशों और दुनिया को जोड़ता है, इसके लिए कौन सा नेटवर्क यूज करते हैं? देखिए मेनली हमारे पास तीन तरह के नेटवर्क होते हैं, लैन, मैन और एक होता है वैन, वाइड एरिया नेटवर्क। तो शहरों को आपस में जोड़ने के लिए, देशों को आपस में जोड़ने के लिए कौन सा नेटवर्क इस्तेमाल होता है? वैन। पूछा गया था कौन सा नेटवर्क शहरों, देशों और दुनिया को जोड़ता है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा वैन। और सिटी के अंदर बिछाया जाने वाला नेटवर्क कौन सा होता है? होता है मैन। देखिए यूपीआई में पिन्स पूछ रहे हैं बच्चे। यूपीआई में देखिए दो तरह के पिन्स का इस्तेमाल होता है। यूपीआई में जो लॉगिन पिन होता है वो 4 डिजिट का होता है, जो ट्रांजैक्शन पिन होता है वो 6 डिजिट का होता है। याद रखिए यूपीआई में दो पिन्स होते हैं, एक तो लॉगिन पिन होता है ये 4 डिजिट का है, और इसका जो ट्रांजैक्शन पिन होता है 6 डिजिट का होता है। लिब्रे ऑफिस एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, क्या सही स्टेटमेंट है? लिब्रे ऑफिस एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, सही स्टेटमेंट क्या होगा? ऑप्शन ए बिल्कुल सही। सॉफ्टवेयर दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से? एक तो होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर, दूसरा होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। इन दोनों में डिफरेंस क्या है? सिस्टम सॉफ्टवेयर जैसे कि ऑपरेटिंग सिस्टम या लैंग्वेज ट्रांसलेटर जैसे कि इंटरप्रेटर, कंपाइलर, ये सभी क्या है? लैंग्वेज ट्रांसलेटर्स होते हैं, ये भी सिस्टम सॉफ्टवेयर में आते हैं। प्लस यूटिलिटी सॉफ्टवेयर जितने भी होंगे जैसे कि एंटीवायरस, ये किस में आएगा? सिस्टम सॉफ्टवेयर में आएगा। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वो सॉफ्टवेयर्स होते हैं जिनमें जिनका इस्तेमाल किसी खास काम को करने के लिए किया जाता है, जैसे कि लिब्रे ऑफिस, इसका यूज़ करके हम डॉक्यूमेंटेशन कर सकते हैं, और फोटोशॉप जिसका यूज़ करके आप फोटो एडिटिंग कर सकते हैं, कोरल ड्रा जिसका यूज़ करके आप ड्राइंग्स बना सकते हैं। तो अगर आप इन पे फोकस करते हैं तो ये सभी किसी पर्टिकुलर टास्क को करने के लिए बनाए गए सॉफ्टवेयर्स होते हैं, इनको हम क्या कहेंगे? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो लिब्रे ऑफिस क्या है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। जी हाँ बिल्कुल सही, option A is the right answer.
अबेकस पहली मैकेनिकल कैलकुलेटर मशीन थी, कैसा स्टेटमेंट है? मैकेनिकल कैलकुलेटर तो नहीं था, ये मैनुअल था। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। विश्व का सबसे पहला कैलकुलेटिंग डिवाइस था अबकस, जिसको चीन या चाइना में डेवलप किया गया था। तो option B false is the right answer. Exam में कैसा पूछ सकता है या क्या पूछ सकता है उस पर अभी फोकस मत कीजिए, आप जो चीज़ें बताई जा रही हैं उसको प्रॉपर तरीके से पढ़ लीजिए, क्योंकि एग्जाम में क्या आएगा एग्जैक्टली किसी को नहीं पता होता है। ये क्वेश्चन ही गलत है। कंप्यूटर के मस्तिष्क के रूप में किसे जाना जाता है? कंप्यूटर के मस्तिष्क के रूप में किसे जाना जाता है? इससे सिंपल सा क्वेश्चन शायद ही कोई हो। सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसको कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कैल्क में मैक्स का मान क्या होगा जहां रेंज A one colon A three है। तो मैक्स एक फंक्शन होता है जिससे हम क्या मैक्सिमम वैल्यू निकाल सकते हैं। यहाँ पे रेंज दी गई है A one colon A three, just हम इस तरह से लिखेंगे, इक्वल साइन पहले लगा होता है, हालांकि इसमें किसी में भी इक्वल साइन नहीं लगा हुआ है। तो हमेशा कैल्क में फॉर्मूले की शुरुआत किससे होती है? इक्वल साइन से होती है। तो ये मैक्सिमम वैल्यू इस रेंज में जो भी होगी उसको निकाल के दे देगा। मीन्स इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है, max A one colon A three. अगला क्वेश्चन देखिए, पॉपुलर है, कई बार एग्जाम में आ चुका है, लगभग सेम टू सेम इसी तरह से आ चुका है। क्वासेंट फाइव कॉमा टू का मान क्या होगा? क्वासेंट एक फंक्शन होता है जो कि आपको इंटीजर वैल्यू देता है। अब ये इंटीजर वैल्यू क्या होती है? जैसे कि five, eight, nine, ten, thirty seven, ninety two, ये क्या है? Integer value. Integer value non fractional values होती हैं, तो इनको हम इंटीजर वैल्यू कहते हैं। और फ्रैक्शनल वैल्यूज क्या होती हैं? जैसे 5.26 या 8.93, ये क्या है? फ्रैक्शनल वैल्यूज हैं। तो आपको जो रिजल्ट आता है वैसे आप डिवाइड करेंगे कोई भी नंबर तो फ्रैक्शनल रिजल्ट्स आते हैं। जैसे 5 को 2 से डिवाइड करेंगे, 5 को अगर आप 2 से डिवाइड करते हैं तो क्या मिलता है? 2.5 ये आता है, तो ये फ्रैक्शनल नंबर है। बट अगर आपको सिर्फ इसका इंटीजर पार्ट चाहिए तो आप क्या करेंगे, क्वासेंट फंक्शन का इस्तेमाल कर देंगे। तो ये 5 को 2 से डिवाइड करेगा, इसका सिर्फ इंटीजर पार्ट आपको दे देगा। मीन्स यहाँ पे क्या राइट आंसर आ जाएगा, ऑप्शन ए 2 मिलेगा। तो बस आपको ये कॉन्सेप्ट याद रखना है, हो सकता है नंबर चेंज कर दिया जाए, इवन ये सेम वैल्यूज के साथ में ट्रिपल सी एग्जाम में मल्टीपल टाइम से क्वेश्चन पूछा गया है। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। और आप में से जिनका भी एग्जाम इस महीने होने वाला है, आप प्लीज़ हमें अपने एग्जाम के कुछ क्वेश्चन जरूर सेंड कीजिएगा। 13 दिसंबर से शाम 8 बजे की जो हमारी क्लास होगी उसमें आप सभी के द्वारा भेजे गए क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे। एक तरह से पेपर सोल्यूशन क्लास होगी डेली शाम को 8 बजे।
और 13 दिसंबर से मॉर्निंग में 7 बजे भी हमारी क्लास स्टार्ट हो जाएगी, तो आप सब मॉर्निंग की क्लास भी जरूर ज्वाइन करके जाइएगा अपना एग्जाम देने, और उसमें भी हम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। सबसे बड़ी चीज़ है, आप सिर्फ हम पे ट्रस्ट कीजिए। जो भी चीज़ें हम प्रोवाइड कर रहे हैं, जो कंटेंट हमने अपने चैनल पे अपलोड किया, अगर आप उसको अच्छे से पढ़ लेते हैं तो 100% आप अपना एग्जाम क्वालिफाई करेंगे। किसी भी टाइप का गाइडेंस चाहिए आप जस्ट कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, या फिर अगर आपने GyanXp mobile app download किया है तो वहाँ पे चैट सेक्शन में जाके आप हमें टेक्स्ट मैसेज करके अपनी प्रॉब्लम्स को डिस्कस कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है E B C D I C, इसका राइट आंसर क्या आप सभी को कमेंट सेक्शन में बताना है। E B C D I C का पूर्ण रूप क्या है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। किसका फुल फॉर्म क्या है और ये कितने बिट का होता है, ये भी अगर आपको पता है तो जरूर बताइएगा। E B C D I C क्या है, कोडिंग टेक्निक होती है, जैसे SCI American standard code for information interchange, वो भी एक कोडिंग टेक्निक होती है, वैसे ही E B C D I C भी एक कोडिंग टेक्निक है। और अगर हम इसके बात, बात करें तो ये 8 बिट का कोड होता है, बट इसका फुल फॉर्म क्या है, एक्स। चलिए राइट आंसर्स आने शुरू हो गए, आप में से जिनको भी पता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है, उम्मीद है क्लास आप सभी को पसंद आई होगी, तो प्लीज़ आप इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अब हमने अपनी GyanXp यूट्यूब चैनल पे प्लस हमारी GyanXp मोबाइल ऐप पे ट्रिपल सी के साथ साथ ओ लेवल की क्लासेस भी स्टार्ट हो चुकी है, तो आप इनको भी ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की भी क्लासेस बिल्कुल फ्री चल रही है हमारे यूट्यूब चैनल पे, जो कि फाउंडेशन बैचेस स्टार्ट किए थे पिछले महीने हमने। पिछले महीने मीन्स 1 दिसंबर से फाउंडेशन बैचेस की शुरुआत हुई थी, जिसमें हिस्ट्री, रीजनिंग, पॉलिटी, इस तरह के सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के जो मेन मेन कोर्स सब्जेक्ट्स हैं उन सभी की फ्री फाउंडेशन क्लासेस चल रही हैं, जिनको आप ज्वाइन कर सकते हैं, आप अपने एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। तो आप इन क्लासेस को भी देखिए और इनका फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा। बेस्ट टीचर्स आप हमारी टीम में जुड़ चुके हैं, आप उन सभी का बेनिफिट उठाइए, क्लासेस कीजिए, अपने डाउट्स पूछिए और जल्दी ही कुछ नई चीज़ें भी हम आप सभी के लिए लॉन्च करने वाले हैं। तो उम्मीद है आने वाले कुछ दिनों में बहुत सारे चेंजेस आपको GyanXp YouTube channel plus GyanXp mobile app पे देखने को मिलेंगे। जस्ट हमें फॉलो करते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। हमारी पूरी कोशिश है आपको बेस्ट से बेस्ट कंटेंट प्रोवाइड किया जाए, ताकि आप कम समय में अच्छे नॉलेज को गेन करें, प्लस आप अच्छे ग्रेड से अपने एग्जाम्स को क्वालिफाई करें। Wish you all the best. Please आप सभी जिनका भी एग्जाम है इस मंथ, आप में से जो भी बच्चे एग्ज़ाम देते हैं, अगर आपको एग्ज़ाम के कुछ क्वेश्चंस याद रहते हैं तो आप हमें इस व्हाट्सएप नंबर पे ज़रूर भेजिएगा। करण, बिल्कुल आप खुद से फॉर्म भर सकते हैं, इंस्टीट्यूट से अप्लाई कर, करना चाहते हैं तो इंस्टीट्यूट से भी कर सकते हैं, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं होता है। अगर आप डायरेक्ट अप्लाई करना चाहते हैं तो खुद से फॉर्म भर सकते हैं। इस बारे में अगर आपको थोड़ा भी डाउट है तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे टेक्स्ट मैसेज कर दीजिएगा, या फिर जब हम फ्री होते हैं तो आप हमसे या हमारी टीम से बात करके भी गाइडेंस ले सकते हैं कैसे फॉर्म अप्लाई करना है। अगर आप डायरेक्ट अप्लाई करेंगे तो आप पैसे बचा सकते हैं, सिर्फ छः सौ रुपये के आसपास का फॉर्म फीस होता है, वो आपको सबमिट करना होगा। ऑनलाइन कहीं से भी आप तैयारी कर सकते हैं।
Bhumi Prakash ji, UPPCL TG two और ईए के एग्जाम्स के लिए हमने अभी कोर्स लॉन्च किया था। अभी हाल ही में इस कोर्स को हमने ख़त्म किया है और आने वाले दिनों में हम यूपीपीसीएल जो असिस्टेंट अकाउंटेंट की वैकेंसी आई है उसका भी कोर्स लेके आएंगे। तो आप सब अपने एग्जाम के क्वेश्चंस प्लीज़ ज़रूर हमें भेजिएगा। एडमिट कार्ड जिसका नहीं आया है थोड़ा सा पेशेंस रखिए, अभी बहुत से बच्चों के एडमिट कार्ड नहीं आए हैं जिनका दिसंबर में एग्जाम में तेरह दिसंबर से एग्जाम होगा, उससे पहले आप सभी के एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएंगे। तो मिलते हैं कल शाम को आठ बजे, और अगर आप ओ लेवल की तैयारी कर रहे हैं तो इस क्लास के जस्ट बाद रात में साढ़े नौ बजे आईओटी की क्लास होगी हमारे साथ। तो मिलते हैं, अगर आप तैयारी कर रहे हैं आईओटी की तो आप आईओटी की भी क्लास जरूर ज्वाइन कीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, thank you.